एलो दोस्तों ब्लडी संडे योडी उडियूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है मेरा नाम है जे और आज मैं आप लोगों को डराने के लिए भूतों की बेहट डरावनी और बड़ी ही कतरना कहानिया लेकर आया हूँ दोस्तों पहली कहानी कभी जी की है आगे की कहानी मैं आपको इनी के नजरिये से सुनाओंगा मेरा नाम कभी है मैं आपको मेरे साथ गटी एक सची दानुई कहानी सुनाना चाहता हूँ तो दोस्तों दिस दिन मेरे साथ ये घटना हुई उस दिन मैं अपने सहर वाले घर से कर इने को वो गाउवाला घर है नहीं तो अगर मैं उसे जंगल वाला घर कहूं तो गलत बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि मेरा घर गाउव से बाहर एक बिल्कुल सुंजान इलाके में है। कुछ जरूरी काम से मुझे गाउव जाना पड़ा था। वो वजय तो मैं नहीं बता सकता मगर इस दानवी घटना से मेरे गाउ जाने की वज़े से कोई लेना देना नहीं था मैं अपने गाउ पहुँचा फिर जब अपने घर पहुँचा तो काफी हैरान था पूरा घर घास फूस से भरा हुआ था मेरा गाओ का घर कच्चा है और पिछले दस साल से बंद हैं तो इतनी घास फोस का वहां आ जाना नई बात भी नहीं थे मैंने घर का दरवाजा खोला और घर के अंदर पहुचा मेरे उस घर के अंदर कई सारे कमरे हैं जिने गाबू में कोठरी भी कहा जाता है घर के अंदर चारो तरप अंदेरा था मैं अपने सोने वाले कमरे में पहुचा और साथ लाई टॉर्च को आउन करके वहाँ पर रख दिया फिर बैक से कुछ खाना जो मैं साथ लाया था उसे निगाला और खाना खाकर मैं सो गया आदी रात को मेरी किसी की भारी आठों से नीद खुल गए मैंने सोचा कि सायद कोई चोर घर में घुसाया है मगर मैंने जरा भी आहट नहीं की क्योंकि चोरों के अलावा गावों में ज्यादतर बदमास और टकैद भी घर में आ जाते है और उनके सामने जो आ जाता है वो उपर पहुँच जाता है मगर हिम्मत करके मैंने कमरे के दरवाजे के पाद से मैंने घर के बाहर आगन की तरब देखा इतने अंधेरे में मुझे कुछ साप तो नहीं दिख रहा था मगर बादलों में चिपे चांद की हलकी रोस्नी में मुझे जो दिखा उसे देख मेरे रॉंग्टे खड़े हो गए मैंने देखा एक बड़ा विक्राल सा आजमी आगन के बीच से धीरे धीरे मगर भारी कदमों में मेरे कमरे के ठीक सामने वाले कमरे की तरब जा रहा था मुझे डर तो काफी लग रहा था मगर साप साप उस वेक्ती को ना देखने की वज़े से बेचैनी भी हो रही थी फिर मैंने हिम्मत करके कमरे में रखी टॉर्च उठाई और टॉर्च उस वेक्ती की ओर मारी फिर मैंने जो देखा वो बेहत खौफनाक था मैंने देखा एक बड़ा विक्राल दानो और जिसके सर के बीच में एक सिंग निकली हुई थी और वो काफी लंबा मोटा और तगड़ा था उसके सरीर को देखकर ऐसा लग रहा था कि वो लगबग हजार किलो का तो आराम से होगा फिर मैंने देखा वो दानो एक आदमी को जो सायद मर गया था या बिहोस था पता नहीं उसे खीच कर मेरे कमरे के ठीक सामने वाले कमरे में ले जा रहा था मेरे रौंग्टे खड़े हो चुके थे मगर मेरे लिए एक बात फायदे की थी कि मेरी टॉर्ज की रोस्नी पर भी उस दानों ने कोई प्रत्क्रिया नहीं दी थी इसका मतलब मेरे पास वहां से भागने का मौका था और मैंने वो मौका नहीं छोड़ा मैं वहां से फौरण भागा और सिदा गाउं पहुच गया वहां पहुचकर मैंने देखा कि काफी लोग हाथ में डंडे लिए और कुछ लोग मसाले लिए हुए थे और काफी भैवीद भी दिख रहे थे मैं उनके पास जाकर खड़ा हो गया तभी हमारे गाउं के राम खिलावन चाचा मुझे देख कर बोले अरे कभी बेटा तुम कब आ है मैंने उनसे कहा कि आज ही पास शे गंटे पहले वो बोले अच्छा वैसे बेटा तुम्हें अभी यहां नहीं आना चाहिए था वो इतना बोले ही थे कि मैं बोला चाचा एक दानो मेरे मैं कुछ बोलता तभी वो बोले हाँ कभी बेटा वही तो मैं कह रहा था कि तुम्हें अभी यहां नहीं आना चाहिए था यहां एक बहुत बड़ी आफ़त आफ़त आ गई है पिछले चार महीनों से एक दानो लोगों को मौत के घाट उतार रहा है हम लोग उसे ढूनने की कोशिस करते हैं मगर किसी को अपना सिकार बना कर वो उसे पता नहीं लेकर कहां चला जाता है फिर मैंने उनसे कहा चाचा मुझे पता है वो सभी को लेकर कहां जाता है मेरी बात सुनकर कई लोग मेरे पास आ गए उन मेंसे उस लड़के के पिता भी थे जिसे खीच कर मैंने उस दानों को ले जाते हुए देखा था उस लड़के के पिता मेरे आगे हाथ जोडने लगे बोले बेटा वो दानो अभी अभी मेरे बच्चे को ले गया है मुझे बता दो मेरा बेटा कहा है वो काफी भावुक थे और रोते ही जा रहे थे मैंने सभी से कहा कि इनको सांथ करवाईए फिर सभी ने उनको सांथ कराया और फिर मैंने सब को बताया कि मैंने उस दानों को अपने घर पर किसी लड़के को खीच कर ले जाते हुए देखा है सभी गाउवाले मेरे साथ मेरे घर पहुँचे सभी ने कुछ हधियार, लाठी, डंडे और एक बड़ा सा रस्सा भी ले लिया था फिर हम सब गर के अंदर तबे कदमों से गए वो उस लड़के को अगर भगवान की क्रपा से वो जीवित है तो उसे कुछ ना करे सभी लोगों ने ठीक वैसा ही किया हम सब दबे कदमों से उस कमरे तक पहुँच गया जिसके अंदर उस बच्चे को खीच कर ले जाते हुए मैंने उस दानों को देखा था फिर हिम्मत करके हम सब कमरे के अंदर पहुँचे अंदर हमने देखा वो बच्चा जिसे वो दानों खीच कर अंदर लाया था वो बीचों बीच कमरे में पढ़ा था फिर हमने कमरे की हालत देखी कमरे में चारों तरप इंसानी कंकाल पड़े थे हाथ की हड़ी, खोपड़ी और कमरे से बहुत ही भयंकर गंध भी आ रही थी फिर जब हम कमरे में और अंदर गए तो हमने देखा कमरे के ठीक कोने में एक दानो जिसके पूरे सरीर पर बड़े बड़े बाल थे वो लेटा था और वो नींद में था उसे देखकर काफी लोग एकदम सांत रहे गए, वो एकदम सन हो गए और उसका भारी सरीर देखकर राम खिलावन चाचा और कई लोगों ने हमें सला दी कि इसे रस्से और लाठियों से काबू करबाना संभव नहीं है फिर मैंने कहा कि अच्छा तो पहले इस लड़के को बाहर ले चलिए फिर सोचते हैं कि इसका करना क्या है सभी लोग उस बच्चे को लेकर बाहर आ गए बगवान की ग्रपा से उस बच्चे को कुछ नहीं हुआ था वो बेहोस था और उसके मूपर पानी मानने पर उसे होस आ गया था फिर हम सबने सोचा कि इस दानों को घर पर ही खत्म कर देते हैं लेकिन दिक्कत इस बात की थी कि ये कैसे होगा तभी गाओं के राम खिलावन चाचा बोले बेटा एक तरीका है बगर उससे तुमें दिक्कत होगी मैंने उसे पूछा कि क्या चाचा आप बताईए बेटा अगर इस घर को आग लगा दी जाए और जिस कमरे में वो दानों सो रहा है उसे बाहर से बंद कर दिया जाए तो ये दानों घर पर ही जल कर मारा जाएगा मैंने थोड़ा सोचा फिर मैंने चाचा से कहा कि ठीक है चाचा आप सब मेरे इस घर को अग लगा दीजिए वैसे भी हम यहां नहीं रहते हैं और अपना काम खदम करके मैं भी वापस सहर लोट जाओंगा और वैसे ये बात तो है कि हम जहां नहीं रहते लेकिन ये हमारी जन्व भूमी है तो इसे अनावस्यक तो नहीं जलाना था नहीं बरबात करना था लेकिन गाओं की भलाई के लिए और जिसमें सभी की भलाई है तो आप इसे जला दीजिए मेरी बात सुनकर चाचा बोले कि ठीक है बेटा तिर चाचा बोले चलो भाईयों पहले चल कर उस कमरे को बंद करो सभी वापिस घर के अंदर गये मैं भी गया और चाचा दर्वाजा बंद करने वाले थे कि मैं बोला चाचा एक बार फिर से हमें देख लेना चाहिए कि अभी भी वो दानों अंदर ही है या फिर नहीं है चाचा बोले ठीक कहते हो फिर सब कमरे के अंदर वापिस गए हमने देखा कमरे में अभी भी वो दानों गहरी नीन में सोया हुआ था हम सभी बाहर निकलने लगे कि तभी गाओं के ही एक आदमी से लोगों के धक्के की वज़े से उसकी मसाल जो उसने हाथ में पकड़ रखी थी जमीन पर धडाम से गिर गई मसाल की आवाद से वो दानों नीन से जाग गया और एकदम से उसने हम पर हमला कर दिया हम सब कमरे से बाहर भागे लेकिन कमरे से निकलते हुए हमने देखा उस दानों ने हमारे गाओं के राम खिलावन चाचा पर हमला कर दिया था और उनके सर को धर से उखार दिया था तभी गाओं के एक आदमी ने हिम्मत करके कमरे का दर्वाजा बाहर से बंद कर दिया राम खिलावन चाचा का मुरत सरीर और वो दानों कमरे के अंदर ही थे फिर हम सब ने एक दूसरे को होसला दिया और कहा कि ये वक्त रोने का नहीं है हम ये इस दानों को खत्म करना है फिर हम सबिने पूरे घर को आग लगा दिया और घर से बाहर आ गये घर के बाहर का दर्वाजा भी मैंने बाहर से बंद कर लिया ताकि किसी भी तरब से वो दानों बाहर ना निकल पाय थोड़ी ही देर में पूरा घर जलने लगा और फिर हमें उस दानों की दर्दनाक और खौब भरी चीखे आदे एक घंटे तक सुनाई दी और एक घंटे बाद सब सांथ हो गया पूरा घर जलकर राख हो गया और उस दानों की आवाजे आना भी बंद हो गई फिर हम सब वहां से गाउं चले आए गाउं में सभी ने मेरा खुब ख्याल रखा और दूसरे दिन मैं सहर के लिए लोट गया तो दोस्तों यही थी मेरे साथ घटे सची दानोवी घटना और बहुत धन्यवाद है जै भाई का कि उन्होंने इसे आप तक पहुँचाया हेलो दोस्तों मेरा नाम विराट है मैं पिछले चार-पाँच दिनों से भूतिया घटनाओ का सिकार हो रहा हूँ दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दू कि मेरे सहर में खुद की एक दुकान है और चाल साल से मैं सहर में ही रहता था अब ही कुछ महीनों से कुरोना वाईरस ने काफी परेसान कर रख़ा है और जिससे मेरे धंदे पर भी काफी अज़र पड़ रहा है और साथ ही इस वाईरस से डर तो लगी रहा था मगर पेट की रोटी के लिए कुछ ना कुछ करना ही पड़ता है मगर मेरी सहर में तंदे के नाम पर एक ही दुकान है मेरा पेट का खर्चा उस दुकान से निकलाता है मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है और गाउं में मेरा घर भी है पिछले चार सालों से मेरा गाउंवाला घर बंद पड़ा था मैं सहर में ही अपनी दुकान चलाता था मगर जब कुरोना के डर से लोगों का दुकान पर आना बंद ही हो गया तो मैंने सोचा कि चलो गाउ चलता हूँ क्योंकि अब सहर में रुक कर कोई फायदा नहीं है और गाउ न जाये कई साल हो गए है और गाउं में ये बिमारी उतना फैली भी नहीं है सुरच्छित भी रहूंगा और गाउं भी घूमाऊंगा यही सब सोच कर मैं गाउं के लिए निकल पड़ा और रात तक गाउं पहुँच गया मेरे गर के आसपास में कोई भी घर नहीं है यही वज़े थे मुझे अपने घर पर अकेले में काफी डर लगता था अब मैं अपने घर के पास पहुँच गया था घर के दर्वाजे पर चार साल पुराना ताला लगा था मुझे डर था कहीं एक खराब नहो गया हो मैंने जल्दी से घर का दर्वाजा खुला गर के दर्वाजे का ताला बड़े आराम से खुल गया मैं घर के अंदर पहुँचा मगर अंदर जाकर मैंने देखा गर में काफी पानी भरा हुआ था आपके पैर का अंगोठा डूप जाये इतना पानी मैं काफी हैरान हो गया कि मेरे घर में ये पानी आखिर कहां से आ गया मैंने अपनी हाथ पर अपना फोन पकड़ रखा था मैंने फोन के फ्लैस लाइट घर के बाहर घर का दर्वाज़ा खोलते वक्त आउन की थी फिर मैंने सोचा हो सकता है ये बरसात का पानी हो मगर मेरे घर की छत भी तो बंद है फिर ये बरसात का पानी तो नहीं हो सकता यही सारे सवाल मेरे दिमाग में चल रहे थे फिर मैंने अपना रुमाल बाहर निकाला और उस से अपना चेरा पोशने लगा तभी मुझे गर के दूसरे कोने से किसी चीज के काफी तेजी से गिरने की आवा जै मैं काफी तेज हडबडा गया और हडबडाहट में मेरा रुमाल हाट से चोटकर जमीन पर गिर गया मेरे दिल की दढखने काफी तेज हो गई थी बार भार एक ही खियाल मेरे मन में आ रहा था कि चार साल से बंद इस घर में मेरे अलावा और कौन है यही सोस्ते सोस्ते मैंने अपना रूमाल उठाया और रूमाल की तरफ जब मैंने देखा तो मेरी चीख निकल गई रूमाल पानी से नहीं बलकि खून से बेगा था मैं वहां से बाहर भागा और घर से बाहर आ गया घर के बाहर मुझे एक आदमी दिखाई दिया मुझे देखकर वो बोला कि क्या हुआ भाई आप मुझे काफी डरे हुए दिख रहे हो मैंने कहा हाँ यार वो मेरे घर में मैं इतना बोला ही था कि मेरे नजर उस आदमी के पैरों की तरब गई उस आदमी के पैर पीछे की ओर मुड़े हुए थे और बहुत खतरनाक दिख रहे थे ऐसा लग रहा था जैसे कि सड़े हुए हो मैं ये देखकर उसके पास से भागा और भाग कर वापस घर में कोस गया और दरवाजा मैंने अंदर से बंद कर लिया अब आप सब सोच रहे होंगे मैं वापस घर में क्यूं भागाया तो ये मुझे भी नहीं पता मगर उस आदमी को देखकर मुझे पहले का कुछ भी याद ही नहीं रहा और मैं घर के अंदर आ गया और मैंने दरवाजा बंद कर लिया अगर थोड़ी देर में ही मुझे महसूस हुआ कि जमीन तो बिल्कुल सूखी पड़ी है मैंने फोन की फ्लैस लाइट घर की जमीन पर की और जो मैंने देखा उसे देखकर मैं काफी हैरान हो गया पूरे घर की जमीन सूखी हुई थे और खोन या पानी कुछ भी नहीं था मैंने हलका सा दरवाजा खोल कर घर के बाहर देखा बाहर मुझे चार पांच लोग एक साथ एक दूसरे के बिल्कुल पास खड़े दिखाई दिये उन सब ने एक गोल घेरा बना रखा था और मुझे सिर्फ उनकी पीठ नजर आ रही थे मैंने दीरे से दरवाजा फिर से बंद कर दिया और वापस घर की तरफ मुड़ गया और फिर मैंने जो देखा उसे देखकर मैं एक जटके के साथ दरवाजे से चिपा गया जो आदमी कुछ समय पहले ही मुझे घर के बाहर दिखा था जिसके पैर पीछे की और मुड़े हुए थे वो मेरे सामने खड़ा था मैं डर से काप रहा था और चाह कर भी कुछ नहीं कर पा रहा था ना तो चीख पा रहा था ना भाग पा रहा था तब ही वो आदमी फिर से बोला क्या हुआ भाई आप मुझे काफी डरे हुए दिख रहे हो मैंने उससे हलकी आवाज में पूछा कौन? कौन हो तुम? और मुझे क्या चाहते हो मेरे इतना कहते ही वो आदमी जोड जोड से हसने लगा और बोला क्यों विराट भूल गया मुझे मैं वही हूँ जिसकी जान ली है तुने मैंने उससे कहा नहीं नहीं मैंने किसी की जान नहीं ले तब ही उसे आदमी के ठीक पीछे वो पाँचों आदमी और आ गए जिनने मैंने घर के बाहर अभी थोड़ी देर पहले देखा था वो सब एक साथ बोले क्या हुआ भाई आप मुझे काफी डरे हुए दिख रहे हो और फिर वो सब जोड़ जोड़ से हसने लगे उनकी बात सुनकर मुझे याद आया कि मैंने कितनी बड़ी गलती की थी दिरसल लॉकडाउन के बात भी मैं अपनी दुकान खोलकर बैठा था और जो आदमी भी मुझे दिखता उसे अपने पास बुलाता था और उसे कहता क्या हुआ भाई आप मुझे काफी डरे हुए दिख रहे हूँ फिर वो सब कहते हाँ यार कुरूना वाइरस ने काफी परिसान कर रखा है और मास्क भी नहीं मिल रहे है तब मैं कहता अरे क्या बात कर रहे हो मास्क चाहिए तो मुझसे ले लो एक नमबर मास्क है उन सभी ने मुझे पर विश्वास करके मुझसे मास्क ले लिया था मगर मैंने उन सब के साथ धोका किया था और पैसे कमाने के चक्कर में सभी को नकली मास्क दे दिया था मैं ये सोच ही रहा था कि मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी तब ही वो सब बोले तुझे भी मरना होगा मरना होगा तुझे यही कह कर उन सबने मुझे चारों तरफ से घेर लिया और सभी जोर जोर से मुझे सास लेने लगे सभी मुझे पर सास छोड़ने लगे और मैं चीखता रहा चिलाता रहा थोड़ी देर बाद वो सब मेरे सामने से गायब हो गए सुबह तक करके एक कोने पर मैं पड़ा रहा और सुबह होते ही नजदी की स्वास्त केंद्र पहुँचा वहाँ जाकर मैंने अपनी जाच कराई मैं कोरोना पॉजिटिव हूँ और चार दिनों से पड़े पड़े जिंदगी और मौत से लड़ रहा हूँ मुझे अभी भी वो सब रोज दिखाई देते हैं और वो मुझे देखकर हसते हैं वो मुझे अपने पास बुला रहे हैं मैं अपनी गलती की सजा भुगत रहा हूँ और मैं बचूंगा या मरूंगा मुझे ये भी नहीं पता हर दिन मेरी हालत और खराब हो रही है आप सब मेरी जैसी गलती कभी मत करना और ना ही घरों से बाहर निकलना दोस्तों ये थी हमारी आज की कहानिया मुझे उम्मीद है कि आपको एक कहानिया जरूर पसंदाई होंगे ये दूसरी कहानिया आप लोगों ने सुनी ये कोरोना के टाइम पर मैंने आप लोगों के लिए एक रियेट किया था एक सोसल मैसिस देने के लिए मैंने ये स्टोरीज आप सब के सामने पेस की थी आज उन्हें वापस रिपीट किया है ताकि आप लोग भी इंज्वाय कर सके और कुछ पास्ट मेमोरीस को आप याद कर सके खेर दोस्तों इसके बाद आप सभी को स्लिप म्यूजिक सुनने को मिलेगा उम्यद करता हूँ आपके कहानिया पसंदाई होंगे अगर आप स्लिप म्यूजिक ना सुनना चाहें तो आप यहाँ से वीडियो को स्कित कर सकते हैं कर सकते हैं झाल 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 झाल